ये फंक्शन टाइम में से सेकंड्स को शो करता है, रिटर्न करता है हमें वापस। इसके आर्गूमेंट के अंदर हमें एक सीरियल नंबर देते हैं जो कि डेट टाइम या फिर सिर्फ टाइम होता है, और जिसका ये हमें फिर सेकंड्स को जो है वो रिटर्न करता है। यहाँ पे हम देखते हैं फॉर एग्जांपल हमारे पास यहाँ पे डेट भी है और उसके बाद टाइम भी है। यहाँ पे हमारे पास सिर्फ डेट है, यहाँ पे टाइम है और यहाँ पे भी हमारे पास टाइम है। ठीक है, तो अब हम यहाँ पे इसको इज इक्वल टू सेकेंड और इसके आर्गूमेंट में ये वैल्यू देते हैं, आर्गूमेंट में ये वैल्यू देंगे, वैल्यू देके इसको क्लोज करते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये 22 सेकंड है तो इसने हमें 22 रिटर्न कर दिया। यहाँ पे कोई टाइम नहीं है तो इसने 0 रिटर्न करा, यहाँ पे कोई सेकंड नहीं है तो लिहाजा इसने 0 रिटर्न करा, और यहाँ पे 30 है तो यहाँ पे 30 सेकंड इसने हमें रिटर्न करा।